आज बात करने वाले हैं एक ऐसे विषय के बारे में जो बहुत जनरल विषय है, लेकिन किसी का इसकी तरफ ध्यान नहीं गया। लेकिन अगर हम ये जो चीज मैं बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से आप करते हैं तो आपके जीवन में बहुत सारी अड़चनें, बहुत सारी ऐसी रुकावटें, बहुत सारे ऐसे काम जो रुक जाते हैं, होने लगेंगे। डेली बेसिस पर नहीं करना है, लेकिन अगर बीच-बीच में हम ध्यान रखें इसको कि हमें क्या करना चाहिए, और वो उपाय है ऐसा कि आप जब सुनेंगे तो आपको लगेगा हाँ ये तो हमारे घर में भी है। क्या उपाय है कि आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपके घर की छत है, छत मतलब आपके घर के सबसे ऊपर का हिस्सा। छत की जब हम बात करते हैं तो छत पर बहुत सारा सामान अलग-अलग तरीके से रखा होता है। मैं ये नहीं कहूंगा कि कबाड़ आपने इकट्ठा किया हुआ है उसकी बात कर रहे हैं हम लोग, कुछ भी हो सकता है। वो हमारी चीजें जो छत पे हमने रखी हुई हैं वो यदि व्यवस्थित तरीके से नहीं है, कुछ यहां पड़ा है, कुछ वहां पड़ा है, कुछ यहां पड़ा है, या कुछ पीछे पड़ा है, कुछ बीच में डाल रखा है हमने, यानी कि पूरी छत पर अवरोध बनाए हुए हैं, तो आप समझ लीजिए आपके काम डिले होने लगेंगे। आपको क्या करना चाहिए, यदि छत पर आपको कोई भी सामान रखना है तो उत्तर और पूर्व की दिशा को छोड़कर, यानी कि आपके छत पर जहां उत्तर और पूर्व का कोना बनता है उस दिशा को छोड़कर अपने सामान को व्यवस्थित तरीके से छत पर रखिए। आप देखिए आपके जीवन में जो रुकावटें, जो अड़चन, जो व्यवधान आ रहे हैं वो समाप्त होने लगेंगे।